यह है Easy English और वक्त चला है English की पार्ट शाला का I hope आपको चानल पसंद आ रहा है और यहां बनाए जारे सारे वीडियोज आपको किसी ना किसी तरह मदद कर रहे हैं आज हमारे पास हैं दो confusing words, proceed, unproceed अब जब आप इन शब्दों को पहले देखते हैं तो आपको तकरीवन यह एक ज़से देखते हैं क्योंकि तकरीवन spelling सेम है और pronunciation भी nearly सेम है बट इनका usage और meaning different है और यही वज़ा है confusion की क्योंकि एक ज़से दिखते हैं, एक ज़से pronounce होते हैं तो अकसर लिखते हुए या कहते हुए, बोलते हुए हम लोग गलत शब्द, गलत जगा पर बोल देते हैं So, आज हम meaning समझ लेंगे, usage समझ लेंगे, problem रहने ही नितेंगे First, we have proceed Proceed means to come before or something that happens before than something in time या फिर to lead पूर्व में होना, या किसी चीज से पहले होना, या किसी चीज से आगे चलना, या पहले जाना तो अगर आप किसी कमरे में पहले जा रहे हैं, तो आप proceed कर रहे हैं कुछ काम पहले हो जा रहा है, तो वो proceed हो रहा है और किसी चीज से पहले हो जा रहा है, पूर्व हो जा रहा है, तो उसे भी proceed कहेंगे For example, beautiful dance performance preceded the main event यानि main event से पहले beautiful dance performance हुआ या फिर the chairman who preceded Mr. Mehta was very strict Mr. Mehta से पहले जो chairman थे, वो बहुत strict थे या he was preceded by the receptionist यानि receptionist जो थी कमरे में पहले चली गई और वो जो थे कमरे में बाद में गई, या कहा जाए तो receptionist ने उन्हें कमरे में lead किया, वो आगे आगे गई Next we have proceed, proceed is to begin, to get moving, to get going move ahead, make way, यानि आगे बढ़ना या शुरू करना देखे, वहाँ simple सा एक method है जिससे आप याद रख सकते हैं प्रो जहाँ है, proceed यानि शुरू कर देना, आगे चलना, आगे बढ़ना, to get moving or to get going, proceed जब आती है, precede, तो pre मतलब पहले, पहले हो जाना, पहले चले जाना, पहले कमरे में चले जाना, तो प्रिक्वल से याद रखे, proceed Anyway, proceed के example, as we still have time, let's proceed with the next chapter, यानि हमार पास अभी वक्त है, तो चलो, अगला chapter पढ़ते हैं From first math problem, proceed to the next one and continue doing so till the 20th one, तो पहली math problem से शुरू करो, और उसके बाद अगले पर बढ़ जाओ, और ऐसा 20th problem तक करते रहो Proceed का एक और मतलब है, that is, originate or stem, यानि से उत्पन होना तो bad magic proceeded from Voldemort, but there is much more to the story, यानि bad magic Voldemort से शुरू हुआ, लेकिन इस कहानी में और भी बहुत कुछ है So, how did you find this video? Helping or not? Let me know in comments below and also, अगर आपकी कुछ सुजेशन हैं या आप किसी specific शब्दों के बारे में जानना चाहते हैं, तो मुझे बताएं